Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
इस वीडियो में हम जानेंगे एमआई के फ़ोन में keyboard के ऊपर की number line को कैसे बंद या चालू कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी keyboard के ऊपर कोई भी number show नहीं हो रहा है और यदि हमको number डायल करना होता है तो यहाँ पर हमको number पे क्लिक करना पड़ता है। उसके बाद यहाँ पर ये number show होते हैं। तो अभी हम डायरेक्टली इसे keyboard के ऊपर लगाएंगे। तो उसके लिए आपको phone की सेटिंग में जाना होगा। यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको सेकंड वाला ऑप्शन दिख रहा है लैंग्वेज एंड इनपुट, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको keyboard को सिलेक्ट करना है। तो अभी हमारा डिफ़ॉल्ट keyboard माइंड keyboard है। यदि आपने कोई दूसरा keyboard इंस्टॉल किया हुआ है तो आपको इसे सिलेक्ट करना होगा। तो अभी हम मैनेज keyboard पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको दोनों में सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है। तो मैं आपको यहाँ पर दोनों में दिखा देता हूँ। आपने हो सकता है जी keyboard भी सिलेक्ट किया हो। अभी हमारा डिफ़ॉल्ट keyboard माइंड keyboard है। तो यहाँ पर हम इसकी सेटिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा इमोजी number रो, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको number रो एस डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना होगा। तो अभी हम इस पर क्लिक करेंगे तो अभी हमारी number की रो show हो चुकी होगी। तो अभी हम फिर से चेक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं keyboard के ऊपर number की line आ चुकी है। तो अभी हम डायरेक्टली इसे यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। और यदि आपने डिफ़ॉल्ट keyboard में जी keyboard सिलेक्ट किया हुआ है तो मैं आपको उसमें भी दिखा देता हूँ। तो जैसे हम यहाँ पर सेटिंग में हैं तो अभी हम इसको ऑफ़ कर देंगे ताकि हमारा डिफ़ॉल्ट keyboard जी keyboard पे हो जाए। तो उसके लिए आपको सेटिंग पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको प्रेफरेंसेस पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको फर्स्ट में ऑप्शन दिख जाएगा number रो, तो यहाँ से आप इसे बंद चालू कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी हम फिर से चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं जी keyboard यहाँ पर आ चुका है और ये number की line भी यहाँ पर आ चुकी है। और यदि आपको इसे फिर से बंद करना है तो आपको बस इस रो को बंद करना होगा। तो यहाँ पर यह line बंद हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं। तो इसे आप इसे बंद या चालू कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही।